A pendulum consists of a wooden bob of mass m and length L. A bullet of mass m one is fired towards the pendulum with velocity v one. The bullet comes out of the bob with speed v one by three and the bob just uh, completes motion along a vertical circle. The velocity v one is. देखो यहाँ पे तुमको कुछ कुछ बात याद रखना पड़ेगा। जैसे तुम vertical circular motion जब पढ़ते हो ना, तो vertical circular motion में तुमको पता होना चाहिए कि जब भी vertical circular motion होगा तो इसके लोवेस्ट पोजीशन पे अगर हम वेलोसिटी देते हैं रूट फाइव जी are, तो ये मिनिमम एक बार ये घूम सकता है और यहाँ पर उसका वेलोसिटी उस मोशन में कितना होता है, रूट अंडर जी are. और यहाँ टेंशन हम लोग क्या लेते हैं, जीरो लेते हैं, ठीक है। तो ये एक सर्कल कंप्लीट करने का ये कंडीशन होता है। अगर तुम इससे कम वेलोसिटी दोगे रूट फाइव जी are से, जैसे तुम अगर मान लो कि रूट फाइव जी are नहीं दिए हो, अगर vertical circular motion में हम लोग लोएस्ट पोजीशन पे root five G R velocity देंगे तो पार्टिकल कम से कम एक बार घूम जाएगा और उस टाइम उसका हाईएस्ट पोजीशन पे वेलोसिटी कितना रहेगा, रूट अंडर जी are, ठीक है, ये पता होना चाहिए। अगर रूट फाइव जी are से कम वेलोसिटी दे रहे हैं और रूट टू जी are से ज्यादा दे रहे हैं, तब पार्टिकल कहाँ तक जा सकता है? अगर हम यहाँ पर वेलोसिटी, अगर हम यहाँ पे जो वेलोसिटी दिए थे रूट फाइव जी are, वो रूट फाइव जी are ना दे, हम यहाँ पर वेलोसिटी सपोज करो कि रूट you का value is greater than root two G R लेकिन less than root five G R, तब पार्टिकल कहाँ तक जा पाता है? देखो यहाँ तक तो जा नहीं पाएगा क्योंकि velocity root five G R से कम है, लेकिन ये पार्टिकल इस पॉइंट को पार कर जाएगा, मतलब इधर कहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ तक ऐसे कुछ ये पार्टिकल यहाँ तक जा सकता है। अगर वही हम करें कि हम वेलोसिटी को रूट टू जी are से भी कम दे दें, कितना, रूट टू जी are से कम वेलोसिटी अगर हम लोएस्ट पोजीशन पे दे देंगे तो पार्टिकल जो है वो कुछ ऐसे यहाँ तक जा सकता है। और मान लो यहाँ तक गया, यहाँ तक तो जा नहीं पाया क्योंकि यहाँ तक जाने के लिए कितना देना पड़ेगा, रूट टू जी are. तो ये पार्टिकल ये इधर कहीं जाएगा और ऑसिलेशन कर सकता है। तो इस अगर u less than root two G R है तो ऐसे ऑसिलेशन करेगा, यू का value root two G R से ज्यादा है लेकिन रूट फाइव जी are से कम है, तो यहाँ जाने के बाद हो सकता है रस्सी लूज हो जाए और फिर वो आगे जा करके इस तरह से प्रोजेक्टाइल करके नीचे गिर जाएगा, ऐसे प्रोजेक्टाइल करके नीचे गिर जाएगा, ठीक है। और अगर तुम रूट फाइव जी are दिया तो कम से कम यहाँ तक पहुंच जाएगा और यहाँ पर उसका वेलोसिटी कितना रहेगा, रूट जी are, और ये फिर घूम के नीचे आ जाएगा। समझ में आया? यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगेगा। क्वेश्चन में क्या बोला था, pendulum consist of wooden bob of mass m and length l. तो ये मान लो एक वुडन ब्लॉक ऐसे है, इसका मास कितना दिया हुआ है m, और लेंथ कितना है यहाँ पे l। अब इधर से एक बुलेट आ रहा है, बुलेट का मास कितना है m one, कितना वेलोसिटी से जा रहा है ये, we one velocity से जा रहा है। तो अगर हम इनिशियल मोमेंटम का पूछे तुमसे तो इनिशियल मोमेंटम केवल बुलेट के पास है, कितना है एम we one. टकराने के बाद टकराने के बाद ऐसा सिचुएशन बना कि जो मान लो pendulum था वो जाने लगा v से और जो बुलेट था वो इसको पार करके निकल गया कितना वेलोसिटी से, v one by three.
One by
इसका मास कितना था m one और इसका मास m।
M one दिया है।
अब फाइनल मोमेंटम बताओ कितना होगा, तो फाइनल मोमेंटम हो जाएगा mass of the block into velocity of block plus mass of bullet into velocity of bullet. दोनों इक्वल होना चाहिए। तो अगर हम दोनों को इक्वेट करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ से, therefore m v one must be equal to,
M one V one
तो m one v one is equal to क्या आ जाएगा, m v plus m one v one by three. तो बोलो अगर इधर आ जाएगा m one v one by three, इससे माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा, two by three m one v one is equals to m v. इतना तक क्लियर है तो बताओ। तो यहाँ से v का वैल्यू कितना आया, v का वैल्यू कितना आया,
five G L लेंगे ना।
v का वैल्यू कितना आया, two by three m one v one by m आया, two by three m one v one by m. तो ये जो वेलोसिटी है ये किसका वेलोसिटी है,
ब्लॉक का।
ब्लॉक का, कॉलिजन के बाद। और मिनिमम कितना होना चाहिए कि एक सर्कल कंप्लीट हो जाए, रूट फाइव जी एल होना चाहिए क्योंकि लेंथ एल है ना। तो ये जो v है ये कम से कम क्या होना चाहिए, रूट फाइव जी एल, ताकि यहाँ पर एक कंप्लीट सर्कल बने। और v कितना निकाले थे हम, two by three, two by three m one v one by m is equal to root under five G L. तो यहाँ से we one कितना आ गया, three by two root under three by two, ये उधर चला जाएगा तो m और ये नीचे आ जाएगा m one root under five G L. कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ठीक है। तो कितना आ गया, v one equals to three by two m by m one root under five G L. तो ये इसका ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट का। क्लियर हुआ, समझ गया। तो मेन काम क्या था यहाँ पे कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हमको लगाना पड़ेगा और फिर उसको रिलेट करना पड़ेगा रूट फाइव जी एल से, तो मोशन हो जाएगा कंप्लीट।